Hi friends, welcome back once again. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि हमारा नेक्स्ट वीक में स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए काम करने का, निफ्टी एंड Banknifty दोनों के ऊपर। थोड़ा सा यहाँ पे स्ट्रेटजी पैटर्न चेंज हुआ है, वही हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं कि हमारा स्ट्रेटजी कौन सा पैटर्न कैसे चेंज हुआ है। ठीक है, अब आप आगे कैसे काम कर सकते हैं, तो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, और साथ के साथ मेरा एक चैनल है टेलीग्राम पे Money Management के नाम से, आप चाहो तो वो भी ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे हम मार्केट से रिलेटेड अपडेट आपको देते रहते हैं। So now moving forward, and सबसे पहली बात ये, देखो ये जनरल अंडरस्टैंडिंग है, ह्यूमन नेचर है। जब आप देखोगे ना Stock Market में, जब मार्केट हाई पे हाई बनाता है, या तो निफ्टी अपने हाई लेवल पे पहुंच जाए या कोई स्टॉक अपने हाई लेवल पे पहुंच जाए, तो वहाँ पे लोग पैसा लगाने से डरते हैं। अभी, अ, निफ्टी अपने लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। अगर मैं यहाँ कहूँ आपको कि निफ्टी यहाँ से मुझे और 200 पॉइंट का मूवमेंट लगता है, आप यहाँ पे निफ्टी बाई कर सकते हो, तो एक बार आप सोचोगे कि यहाँ पे बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, यहाँ पर रिस्क ज़्यादा है, यहाँ पे हम बाई नहीं कर सकते, आप बाई नहीं करोगे। और इसी के साथ साथ अगर निफ्टी अपने लोअर लेवल पे स्टैंड है या कोई स्टॉक अपने लोअर लेवल पे स्टैंड है, तो भी आप पैसा वहाँ पे नहीं लगाते, आप इंतज़ार करते हैं। क्या इंतज़ार करते हैं कि ये कहीं और नीचे ना आ जाए, थोड़ा और नीचे आए तो लगाऊंगा, और दोनों जगह मिस होता है। जब पब्लिक के अंदर डर बैठ जाए ना, बाजार वहीं से चलना शुरू होता है, चाहे वो स्टॉक हो या फिर निफ्टी हो या Banknifty हो, कुछ भी हो। जहाँ पे रिटेलर का, जहाँ पे रिटेलर इंटरफेरेंस कम हो जाता है, जहाँ पे लोग डरने लग जाते हैं, बाजार और स्टॉक आप देखोगे वहाँ पे और ज़्यादा परफॉर्म करके और उसके बाद फिर एक लेवल पे जाके रुकता है। तो अभी निफ्टी में भी वही हो रहा है। आप देखो बैक टू बैक निफ्टी में आपको एक दिन भी ऐसा मोमेंटम देखने को नहीं मिला जहाँ पे ऐसा लगा कि हाँ बाजार नीचे आ रहा नीचे आ रहा। अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, हर हाई लेवल पे लोगों की अंडरस्टैंडिंग क्या हो गई कि अब तो पंद्रह हज़ार छः सौ सात सौ आ गई, अब कहाँ ऊपर जाएगी, बेच लो, है ना। जो लोग ठीक है जिनको अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा है, ठीक है, चार्ट देख के काम करते हैं, डेटा पे काम करते हैं, ऑप्शन स्ट्रैटेजी पे काम करते हैं, उनकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं उनकी। आप जनरल रिटेलर को उठा के देख लो, है ना, जो मैंने 10 साल अपने इंडस्ट्री को दिया है, आप देखना वहाँ पे जो नॉर्मल कॉल्स आते हैं ना क्लाइंट्स के, जो ट्रेडर्स होते हैं, कि अरे उनकी अंडरस्टैंडिंग ऐसी होती है, अरे यार इतना ऊपर आ गया अब कहाँ जाएगा, बेचो, और वो बेचो बेचो वो ऊपर ही रहता है, तो नीचे नहीं आता। कब नीचे आता है? जब एक बार आपकी पोजीशन कट जाती है, तब फिर वो वहीं से नीचे होता है। फिर आपका क्या कंप्लेंट होता है कि मार्केट तो हमारा ही वेट कर रहा था, जहाँ हम काटते हैं वहाँ से नीचे आ जाता है, जहाँ हम बाई करते हैं वहाँ से ऊपर नहीं जाता, but it's not so correct. So, uh, यहाँ पे हम देखते हैं, look at this message, Nifty में हम बाइंग कंटिन्यू मेंटेन कर रहे हैं विथ HEDGING. Banknifty, मैंने कल अपने टेलीग्राम मैसेज, टेलीग्राम चैनल पर ही मैसेज डाला था कि BankNifty is ready to move. 1000 point का मूवमेंट मेरे को Banknifty में अपसाइड लगता है and I am carrying buying position. Look at this, BankNifty मेरी बाई है। निफ्टी में आप देखोगे 15,450 की कॉल बाई कर रखा हमने। ये दो पोजीशन हम बाई करके कैरी कर रहे हैं। मंडे देखते हैं क्या होता है। इसके साथ साथ जो स्ट्रैटेजी चल रही है वो तो चल ही रही है। आप मैं बताऊँ, इस एक्सपायरी, ये एक्सपायरी स्टार्ट होने से पहले हमने, अ, जून में एग्जीक्यूशन करना शुरू कर दिया था। अब जून में हम डेबिट वाली स्ट्रैटेजी पे काम कर रहे थे। जून में कौन सी स्ट्रैटेजी थी? डेबिट वाली। उसमें हम ऑप्शन बाई करके, अब जहाँ पे आप स्ट्रैडल कर रहे थे वो स्ट्रैडल क्या हम सेल करके काम कर रहे थे, अब हम वो बाई करके काम कर रहे हैं। बाई करके और उसको सेल करके हेज कर रहे हैं। हम उसको बताएंगे अभी आगे कि हम कैसे काम कर रहे हैं। तो हमने ये कब स्टार्ट किया? ये एक्सपायरी अभी मई वाली लास्ट एक्सपायरी एंड नहीं हुई थी, उससे पहले हमने उस पर वर्किंग शुरू कर दिया था। Now we are continue. तो अभी जैसे जून चल रहा है तो हम जुलाई में भी काम कर रहे हैं, है ना। तो वो डिपेंड करता है कि आप कैसे करना चाहें, आप भी कर सकते हैं। तो हम वही यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आप ये देख लो, Banknifty में कोई मंदी नहीं लग रही है अभी, सॉरी निफ्टी में कोई मंदी नहीं लग रही है आपको। एक छोटा सा करेक्शन एक्सपेक्टेड है निफ्टी में, 15,490 का लेवल छू सकती है निफ्टी। ये वाला लेवल देखो, है ना, 15,460 ये लेवल देख रहे हो, ये लेवल निफ्टी टच कर सकती है एक बार। पर अगर आप ये सोच रहे हो कि ये लेवल टच करने के बाद और निफ्टी 15,000 का लेवल तोड़ने वाली हो, तो अभी फॉर the time being नहीं लग रहा है। अगर आगे ऐसा लगेगा कि हाँ ऐसा होने वाला है तो फिर मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, but for the time being एक बार 490 का लेवल टच करके वहां से बाजार घूम सकता है इमीडिएट, बट इसके नीचे अभी नहीं लग रहा। और आपको ये कंसिस्ट हायर हाई देखने को मिलेगा। निफ्टी अपने हाई लेवल पे अभी ट्रेड करने वाली है, ठीक है। कोई बड़ी बात नहीं कि निफ्टी 16,000 को एक बार टच करके आ जाए, लेकिन उससे पहले हो सकता है आपको 490 का लेवल दिखाए, तो आप बाइंग इनिशिएट कर सकते हो विथ HEDGING, करेक्ट है। अभी जब निफ्टी ऐसे हाई हाई चल रही है, ठीक है, तो अभी अगर आप स्ट्रैडल भी बना रहे हो या स्ट्रैंगल भी बना रहे हो उसमें, तो प्रीमियम्स अभी थोड़े लो हैं। तो प्रीमियम्स लो की वजह से क्या हो रहा है, आपको लॉसेस भी लग रहे हैं। तो उस लॉस से बचने के लिए कैसे, मैं हमेशा आपको कहता हूँ ना कि जैसा देश वैसा भेष। अगर मार्केट ने अपना ट्रेड, मार्केट ने अपना चाल चेंज कर लिया तो आपको भी अपना ट्रेडिंग पैटर्न चेंज कर लेना चाहिए। अगर मार्केट देख लो, आपको यहाँ से कंसिस्ट ऐसे हाई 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 दिख रहा है ना, ये ऐसा बना रहा है, देखो ये बाजार ऐसा चल रहा है, है ना, ये बाजार ऐसा नहीं चल रहा है, ऊपर की तरफ ही जा रहा है, हाई पे हाई बना रहा है, थोड़ा नीचे आता है फिर ऊपर जाता है, फिर थोड़ा नीचे आता है, फिर ऊपर ही जाता है।
जो नया हाई बनाता है उस नए हाई को ब्रेक करके ऊपर जाता है, मतलब बाजार कंटिन्यू पॉजिटिव लग रहा है, ठीक है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो, मैंने वो स्ट्रैटेजी बनाई थी, बताई थी कि निफ्टी में आप बाइंग करके काम कर सकते हो, पार्शियली उसको हेज कर लो, या तो ऑप्शन सेल करके या फिर ऑप्शन बाई करके, तो वो एक स्ट्रैटेजी पे काम कर सकते हो आप। दूसरी और कौन से स्ट्रैटेजी पे काम कर सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये तो है निफ्टी की बात। अगर ये लेवल ब्रेक करता है तो निफ्टी कौन से रेंज में घूमने वाली है, ये देख लो, ये वाला रेंज पंद्रह हज़ार दो सौ बानवे दो सौ नब्बे, मतलब आप 300 का सपोर्ट मान लो और ऊपर में जो निफ्टी ऊपर चल रही चल रही, ये लेवल एक बार ब्रेक नहीं करना चाहिए। अगर ये लेवल ब्रेक करेगा तो फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट, और उसके बाद ये तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 15,100 वाला, ये लेवल ब्रेक नहीं करेगा तो ये 600 पॉइंट नीचे हो गया। उससे पहले हमारा एक सपोर्ट यहाँ पे है 15,490, अब फिर दूसरा सपोर्ट 15,270। तो एक बार निफ्टी 490 अगर आई टच करने तो भी बी शेप में रिकवर हो जाएगी। ये रही निफ्टी की बात। अपन Banknifty देखते हैं। मैंने अभी आपको कौन सा लेवल बताया, ये सब हटा देता हूँ मैं, ये सब अभी आपके काम का नहीं है। ये एक घंटे का चार्ट मैं देख रहा हूँ, correct. Banknifty clearly I am telling on my channel कि Banknifty मेरे को यहाँ से 1000 पॉइंट की तेजी लगती है। अब मैं आपको ये बताता हूँ, फ्यूचर में अगर Banknifty पंद्रह हज़ार छः, सॉरी, पैंतीस हज़ार छः सौ नब्बे को क्रॉस करके सस्टेन कर जाती है ना, तो आपको क्लियर वहाँ से 1000 पॉइंट की तेजी मिल रही है। आप बाइंग पोजीशन बना के विथ हेजिंग काम कर सकते हो। देख लो ये वाला लेवल, यहाँ से ही Banknifty घूमी है नीचे और वापस एक ग्रीन कैंडल आप देख रहे हो कैसे इसकी क्लोजिंग आई है। और देखो हम यहाँ पे पोजीशन बाई करके कैरी कर रहे हैं। Banknifty 15,380 के आसपास हमारी बाइंग चल रही है। अब 15,380 के आसपास हमने जो बाई किया उसका स्टॉप लॉस हम क्या रखने वाले हैं, सॉरी हमने जो 35,380 पे बाई किया है, 35,380 पे हमने जो बाई किया उसका स्टॉप लॉस हम ये रखने वाले हैं। देखो हाउएवर हमारी जो पोजीशन है वो कम्प्लीटली हेज है, लेकिन फिर भी 35,200 के आसपास हम इसका ये जो सपोर्ट है इमीडिएट 15,115, 15,200 ये हम रखने वाले हैं। अगर ये लेवल काटता हुआ लगेगा कि Banknifty काट रही है और इसके नीचे सपोर्ट ले रहा है इसके नीचे जाने के लिए और ये रेजिस्टेंस बन रहा है, तो हेजिंग पोजीशन है, हम निकल जाएंगे मिनिमम लॉस बुक करके। बट Banknifty देखो कंसिस्ट यहाँ पे आपको हायर हाई देखने को मिल रहा है। देखो ये लेवल ब्रेक करने के बाद कैसे चल रही है Banknifty। तो निफ्टी ऑलरेडी अपने लाइफ टाइम हाई को काट के रोज एक नया लाइफ टाइम हाई बना रहा है, but Banknifty still struggling, इसने अभी अपना लाइफ टाइम हाई भी नहीं काटा है। तो Banknifty में अभी आपके पास बहुत स्कोप बच रहा है। Banknifty में आप बाइंग करके काम कर सकते हो विथ हेजिंग।
ठीक है। तो आपको ये पोजीशन Banknifty में 15,690 के ऊपर आराम से बाइंग इनिशिएट करो, आपको आराम से ये छत्तीस पाँच सौ तक का लेवल देखने को मिल जाएगा, करेक्ट। तो Banknifty में एक बाइंग वाली स्ट्रैटेजी ये हो सकती है। बाइंग वाली स्ट्रैटेजी कौन सी हो सकती है, जो मैंने बताया था कि फ्यूचर बाई करके आप कॉल ऑप्शन सेल करके भी हेज कर सकते हो, आप पुट ऑप्शन बाई करके भी हेज कर सकते हो, या फिर आप अगर नेकेड काम करना चाहो, चाहो तो ये आपका स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है, you have not to wait. Stop loss दिमाग में नहीं रखना है, स्टॉप लॉस सिस्टम में फिल होना चाहिए, करेक्ट। तो ये एक चीज़ कर सकते हो, ठीक है। अब ये दो चीज़ें हो गई। इसके अलावा ये मार्केट का अपना व्यू है, कैसे काम कर सकते हैं। अब स्ट्रैटेजी की तरफ मूव करते हैं कि स्ट्रैटेजी हम क्या बना सकते हैं। आ, पहले Banknifty की देख लें। चलो, Banknifty की क्लोजिंग पैंतीस पाँच सौ पैंतीस के आसपास आई है, ठीक है। ऑप्शन में देख लेते हैं क्या बना सकते हैं। 10 जून। अभी आप देखोगे Banknifty में जनरली मैं क्या काम कर रहा हूँ, रोज स्ट्रैडल बनाता हूँ, रोज बुक कर लेता हूँ। आप रोज स्ट्रैडल पे काम करो, एक स्टॉप लॉस के साथ काम कर रहा हूँ, रोज हमें पैसा मिल रहा है, हम बुक कर ले रहे हैं। लेकिन आपको थोड़ा सा अगर लॉन्गर टर्म में, मतलब वीकली के हिसाब से पोजीशन बनाना है, तो वो आप, अ, जो स्ट्रैडल हम आयरन फ्लाई बना रहे थे, आयरन फ्लाई में आप कंटिन्यू कर सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा बेटर मुझे ये लग रहा है कि आप फ्यूचर बाई करो और उसको ऑप्शन से हैच करके कैरी करो। तो मेरे हिसाब से आप क्या कर सकते हो Banknifty में, या तो आप स्ट्रेडल करो या फिर Banknifty फ्यूचर कर, बाई करके काम करो विद स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस। तो हम Banknifty को रहने देते हैं। Banknifty की दो स्ट्रैटेजी मैंने आपको बता दी, एक तो आप स्ट्रेडल डेली बेसिस पे करो और डेली बेसिस पे स्क्वायर ऑफ करो, और आपको पोजीशन कैरी करने के लिए Banknifty फ्यूचर वाले में काम करो। आप थोड़ा समझ लेते हैं कि निफ्टी में क्या कर सकते हैं। निफ्टी में आ जाओ, निफ्टी क्या चल रही है, फ्यूचर 15,699 के आसपास क्लोज आई। मैंने कहा कि मैंने मई वाली जब एक्सपायरी एंड नहीं हुई थी उससे पहले हम जून वाले में काम कर रहे थे। जून वाली कौन सी एक्सपायरी में काम कर रहे थे हम, ये वाली एक्सपायरी में, अ, 24 जून वाले में। और उसमें हमने क्या बनाया था, 15,100 की हमने, अ, डेबिट स्ट्रैटेजी बनाई थी। 15,100 की कॉल ऑप्शन बाई किया था, 15,100 की पुट ऑप्शन सेल किया था। वो मैं आपको अपने प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाऊंगा। वो पोजीशन हमने एक बार बुक कर ली। अभी आप क्या कर सकते हो, ये नियर वाली एक्सपायरी पे मत करो, 24 एक्सपायरी पे चले जाओ, जून, इस पे काम करो। 15,000 आप देख लो, अ, 600 वाली, एक बार इसको देखते हैं कॉल ऑप्शन क्या चल रही है, दो सौ पचास रुपये, इसकी पुट ऑप्शन एक सौ इक्यावन रुपये, ठीक है। थोड़ा सा और ऊपर मूव करते हैं 15,700 वाले में, इसकी पुट ऑप्शन 190 और कॉल ऑप्शन देख रहे हो 192।
कितना कम प्रीमियम है। आपने अभी मई में देखा होगा, मई में देखते ना जाके, तो इसकी जो प्रीमियम थी ना, ये तीन तीन चार चार सौ रुपये के आसपास, चार सौ दस रुपये, चार सौ दस रुपये इसकी प्रीमियम थी, तीन तीन सौ रुपये प्रीमियम थी उस टाइम पे जो एट द मनी ऑप्शंस थे, ठीक है। अभी देखो इसका प्रीमियम कितना कम हो गया। तो क्लियरली आप बाइंग करके काम कर सकते हो, सेल आपको ज़्यादा ट्रैप कर सकता है। तो आप क्या कर सकते हो, पंद्रह सात सौ की कॉल ऑप्शन बाई करो और पंद्रह सात सौ की पुट भी बाई करो। ये, ये देखो आपको यहाँ पे ऐसा दिखने वाला है, यहाँ पे आपको क्लियर लॉस दिख रहा है ट्वेंटी एट थाउजेंड का, आपके प्रीमियम का लॉस ये दिख रहा है क्योंकि आपने सिर्फ बाइंग ही बाइंग करी है। अब ब्रेक इवन पंद्रह तीन सौ अठारह सोलह हज़ार बिरासी, मतलब इसके इन बिटवीन अगर बाजार रह गया तो ये आपको पूरा लॉस लग जाना है, है ना। तो अब इसको आप थोड़ा सा हेजिंग डाल दो। अब हेजिंग कैसे डाल सकते हो, तो हम ये करते हैं, काम करते हैं इसमें सिक्सटीन थाउजेंड वन हंड्रेड की कॉल ऑप्शन, इसको देखते हैं क्या आ रही। सिक्सटीन थाउजेंड वन हंड्रेड की कॉल ऑप्शन आप एक आपने बाई किया तो इसको तीन सेल करो, ठीक है, ब्रेक इवन पे। और फिफ्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड वाली पुट ऑप्शन, इसका हम देख लेते हैं प्रीमियम क्या है। ये थोड़ा सा नज़दीक हो जाएगा, हाँ थोड़ा सा इसको और मूव कर देते हैं, दो सौ पे आ जाते हैं। फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड तिरपन रुपये, ठीक है, इसको ले लेते हैं। Now look at this, this is looking like this. आप देख रहे हो आपका प्रॉफिट यहाँ पे कितना आपका दिख रहा है। आइए आपके ब्रेक इवेंट्स आ गए। अब इस स्ट्रेटजी को आपको हैंडल कैसे करना है, क्योंकि देखो यहाँ पे आप देख रहे हो ये लेवल अगर ब्रेक कर रहा है तो आपका लॉस, ये लेवल ब्रेक कर रहा है तो आपका लॉस, क्योंकि आपका आपने एक एक लॉट बाई किया, तीन तीन लॉट सेल किया है, मतलब आपकी एक एक लॉट तो हेज है, बाकी दो दो लॉट आपकी ओपन है। फिर भी प्रॉफिटेबिलिटी चांसेस आर ब्राइट कि इसमें आपको प्रॉफिट प्रॉफिट ज़्यादा होना है। बाज़ार अगर यहाँ कहीं पर रह जाता है तो आपका प्रॉफिट देख लो, बाज़ार अगर यहाँ कहीं पर रह जाता है तो आपका प्रॉफिट, तो इस तरह की स्ट्रैटेजी पे आप काम कर सकते हो। अब इस स्ट्रैटेजी को मैनेज कैसे करना है अगर ये अपना लेवल ब्रेक कर रहा है, तो इस स्ट्रैटेजी के लिए मैंने आपको सेपरेट एक वीडियो बनाया है, very soon I am to launch, वो आप देख लें, या पहले भी मैंने वीडियो बना रखा है वो आप देख लें, तो आप समझ जाओगे कि स्ट्रैटेजी को मैनेज कैसे करना है। मैं भी आप सबको बत-, मैं, मैं अभी, अभी, मैं अभी आप सबको ये बता रहा हूँ कि आप इस तरह की स्ट्रैटेजी पे काम कर सकते हैं, बट क्योंकि दो लॉट ओपन है तो इसको हल्के में ना लें। अगर बाजार में कोई ज़्यादा मोमेंटम आ गया तो ये दो दो लॉट आपकी ट्रैप हो सकती है। तो इस ट्रैपिंग से बचने के लिए और एक कैसे हेजिंग कर सकते हैं वो हमने उस वीडियो में बताया, ठीक है। तो ये थी निफ्टी Banknifty और ये हमारा चैनल है। आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लो यार, ताकि आपको मेरा वीडियो मिलता रहे। तो आज के लिए मेरे दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट स्ट्रैटेजी के साथ। Thank you, thank you so much.